गुणों के सहारे ही व्यक्ति सफल हो पाता है, मगर विनय और विवेक साथ हो तो शिखर छू जाता है। सुख मनुष्य के घमंड की परीक्षा लेता है और दुख मनुष्य के धीरज की परीक्षा लेता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 17 जुलाई के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई एवं शुभकामनाएं जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 17 जुलाई 2023 है और दिन सोमवार का है। आज के विशेष उपाय में श्रावण के सोमवार उपयोगी क्यों होते हैं यह आपको बताने जा रहा हूं और उसी के साथ में राशि अनुसार आप क्या खास कर सकते हैं। पंचांग की बात करते हैं, संवत 2080 का श्रावण कृष्ण पक्ष चल रहा है। अमावस्या तिथि रहेगी शाम के पांच बज के दस मिनट तक, जिसके बाद में प्रतिपदा तिथि आरंभ होगी। पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा तो वहीं मिथुन राशि में चंद्रमा आज के दिन रहने वाले हैं रात के दस बजकर के बत्तीस मिनट तक, जिसके बाद में कर्क राशि में वो प्रस्थान करेंगे या ये कहें कि प्रवेश करेंगे। आज के दिन राहुकाल का समय सुबह के साढ़े सात से नौ बजे है, तो वहीं शुभ चौघड़िया मुहूर्त आपको एक बार मिलेगा, वो है तीन बजे से लेके सात बजे तक शाम के। अब बात हो दिशा की और यात्राओं की, तो पश्चिम और उत्तर दिशा में यात्राएं करना आपके लिए शुभ साबित होने वाला है, पर वहीं पूर्व दिशा, आग्नेय दिशा जिसको कि कहा जाता है साउथ ईस्ट, इस दिशा में यात्रा कर रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए दूध पी करके फिर अपनी यात्रा आप आरंभ करें। अब बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की, तो संखिया पाश योग, वरिष्ठ योग, वैशी योग, सफल अमल कीर्ति योग, पर्वत योग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का आपको साथ मिल रहा है। तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि श्रावण के हर सोमवार पर आपके लिए विशेष कवच का निर्माण किया जाता है, तो वहीं आपके लिए, आपके परिवार के लिए और परिवार के मुखिया के लिए रुद्राभिषेक भी किया जाता है। आपकी कोई समस्या है या कामना पूर्ति है तो उसके लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। ये जो स्क्रीन पे आप नंबर्स देख रहे हैं, इन पे संपर्क करके आप ना ही सिर्फ कवच के लिए बल्कि रुद्राभिषेक के लिए भी अपनी जानकारी प्रदान कर सकते हैं और इनको आदेश दे सकते हैं कि आपके लिए जो भी सही है या फिर जो कवच आपकी समस्या के लिए है वो आपको बताया जाए और उसको कैसे निर्माण किया जाएगा, कैसे वो निर्मित होगा, उसकी आपको जानकारी दी जाए।
हमारी टीम मेंबर्स जो हैं आपकी पूरी सहायता करेंगे। हर कवच आपके नाम और डिटेल्स देने पर ही बनेगा। यहाँ पर कुछ विशेष जानकारी आपको प्रदान करता हूं। सबसे पहले जीवन में सुख शांति चाहिए है, कर्ज से राहत, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, साथ ऐश्वर्य भी पाना चाहते हैं तो आपको दस महाविद्या कवच धारण करना चाहिए। कन्याओं के विवाह होने में बाधाएं आती है तो शिवगौरी कवच उन्हें धारण करवाना चाहिए। वहीं पुरुषों के विवाह में बाधा आने पर विश्वावसु गंधर्व कवच आपको धारण करवाना चाहिए। दाम्पत्य सुख में सामंजस्य की समस्या है, ईगो की समस्या है, सुख में कमी महसूस हो रही है या अब अपने में पहले जैसा खिंचाव नहीं महसूस कर पा रहे, तो काम अनंग कवच आपको धारण करना चाहिए, यह आपके लिए शुभ साबित हो सकता है। ज्यादा इंपैक्ट डालने के लिए कामदेव यंत्र मुद्रिका या फिर कामदेव यंत्र पेंडल ये भी आप पहन सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं के लिए, निरोगी काया के लिए धन्वंतरी कवच धारण किया जा सकता है। घर में कलह का वातावरण है, चाहे आप पति पत्नी के बीच में हो, दूसरों का विरोध कर रहे हो, चाहे पिता पुत्र के बीच में मतभेद हो, या फिर घर की महिलाओं में आप देखते हैं कि उलझने या फिर ऐसी स्थितियां उत्पन्न हो रही है जो कि घर के वातावरण को तनावपूर्ण बना रही हैं, तो ऐसे में एकादश रुद्र कवच धारण करवाया जा सकता है। इससे शांति प्राप्त होती है घर में। वर्तमान समय में जो व्यापारी बंधुगण तेजी से आगे बढ़ना चाहते हैं उनके लिए लक्ष्मी नारायण कवच धारण करना शुभ साबित हो सकता है, क्योंकि लक्ष्मी जी और विष्णु जी दोनों का साथ जरूरी है सात्विक लक्ष्मी के लिए। जिन पेरेंट्स को अपने बच्चों से लापरवाही की, कुसंस्कारों की, रास्ता भटकने की आशंका है, उन्हें अष्टविनायक कवच धारण करवाना चाहिए। बच्चे कहना नहीं मानते हैं, बात नहीं सुनते हैं, तो भी अष्टविनायक कवच उन्हें पहनाया जा सकता है। वहीं छोटे बच्चे, उनको सरस्वती कवच धारण करवाना अत्यंत शुभ सिद्ध होता है। अगर आप आठों प्रकार की लक्ष्मी की प्राप्ति चाहते हैं और अष्टलक्ष्मी कवच ऐसे में आप धारण कर सकते हैं। आप अपना कोई स्टार्टअप खोलना चाहते हैं, रोजगार के कोई ना कोई साधन अपनाना चाहते हैं, तो भी आपको अष्टलक्ष्मी कवच धारण करना अत्यंत शुभ और लाभकारी सिद्ध हो सकता है। जो भी यंगस्टर्स कंपटीशन के एग्जाम देने वाले हैं या फिर जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं, यहां पर ध्यान दीजिएगा कि बुद्धि बल की, तर्क शक्ति की और इंटरव्यू में बहुत अच्छे ढंग से अपनी बात समझाने की, यानी कि वाक चतुरता की आवश्यकता पड़ेगी। ऐसे स्थिति में महाकाली, महासरस्वती और महालक्ष्मी तीनों ही देवियों की विलक्षण शक्ति का त्रिवेणी कवच आपको धारण करना शुभ साबित होगा। हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल बदला नहीं जा सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा आपके स्वयं के हाथों में है।
आइए बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ एवं अष्टक वर्ग में थर्टी सेवन डॉट्स है। हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव सिचुएशन के साथ में आज के दिन आप दिन की शुरुआत करने वाले हैं। ऐसे में कमाई तो शानदार होने वाली है, वहीं सेल्फ कॉन्फिडेंस के कारण बड़े बड़े डिसीजंस आज के दिन आप लेते नजर आएंगे। यहां पर जॉब करते हुए लोगों को खास तौर पे बहुत ज्यादा मुनाफा देखने को मिलने वाला है, जिसके कारण कोई बड़ी मीटिंग है तो उसमें बहुत अच्छा परफॉर्म करना, नए क्लाइंट्स को जोड़ना, तो वहीं जो मार्केट में उतर करके पेमेंट कलेक्ट करने वाले हैं उनको भी यहां पर आज के दिन परेशानियां देखने को नहीं मिलेंगी। अपने ऑब्जेक्टिव को बड़े ही अच्छे से आज के दिन आप कंप्लीट करते हुए नजर आने वाले हैं। यहां पर हेल्थ वाइज आपको यहां समस्या देखने को नहीं मिलने वाली, पर महिलाओं को खास तौर पे यहां पर चेतावनी दे दूं कि भावुक ज्यादा मत होइएगा, या तो फिर जिसको हम कहते हैं चाहे खुशी के कारण हो या तो फिर किसी बात को याद करने के कारण, कोई भी भावुकतावश बात करना किसी और के सामने आज के दिन परेशानी खड़ी कर सकती है, या फिर ये कहें कि आने वाले दिनों में या रात के बाद में आपके लिए यहां परेशानी खड़ी हो जाएगी। अट्रैक्शन में आकर के यंगस्टर्स दोस्ती तो बड़ी करते नजर आएंगे, पर आज के दिन दोस्तों में छटनी जो कहा, कहा जाता है, जैसे कि कौन ऐसा दोस्त है जिससे साथ में रखना चाहिए, कौन ऐसे दोस्त हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ समय की बर्बादी करते हैं, तो कौन ऐसे लोग हैं जो गलत राह पर ले जाते हैं। इन दोस्तों का आज के दिन आपको स्वयं से अलग करना या फिर कहीं ना कहीं पे अपने आप को डिस्टेंस कर लेना ज़्यादा बेहतर रहेगा, वरना टाइम का वेस्टेज तो होगा ही, आपकी इमेज में और आपके कैरियर में भी आपको ग्रोथ इस समय में फिर नहीं मिल पाएगी। चाहे हम बात करें वृद्ध लोगों की, तो यहाँ पर घर परिवार के साथ में रिश्ते बड़े आज के दिन बेहतर रहेंगे, हर कोई कहना माने और वहीं पर हर किसी का सम्मान भी आपको प्राप्त होने वाला है। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। आपके लिए सेकंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में थर्टी सेवन डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए यहां पर बन जाती है फोर्टी परसेंट सपोर्ट की, पर इसमें बिना बात के खर्चे सामने बंद जाना, मानसिक उलझन होना, कहीं ना कहीं विरोधी कहें या फिर शत्रु स्वयं का दबदबा आपके ऊपर बनाने की कोशिशें यहां पर बड़े करते नजर आएंगे और उनसे बचते बचाते ही पूरा दिन आपका व्यर्थ हो सकता है। यहां पर कमाई के संसाधन जरूर सामने हैं, उनकी तरफ आपके कदम भी आगे बढ़ेंगे, पर ऐसे में यह जरूर ध्यान रखिएगा कि आज के दिन कमाई सेटिस्फैक्ट्री नहीं होगी, पर यहां पर आगे के लिए आपके रोड मैप जिसे कहा जाता है वो जरूर बन जाएगा, क्योंकि रात के बाद में थर्ड हाउस में चंद्रमा ये आपके लिए बेहतर चीजों को जरूर लाएगा। हम कह सकते हैं कि अच्छे डिसीजंस होना, इंटेलेक्चुअल बहुत ज्यादा हो जाना, चीजों, चीजों को गहरा अध्ययन करना, इन सभी तरफ आपके कदम जरूर आगे बढ़ने वाले हैं। वृद्ध लोगों को यहां पे जरूर कहूंगा कि चाहे पड़ोसी हो, या फिर रिश्तेदारी हो, ऐसे में बहुत सोच समझ करके आज के दिन अपने कोई भी राय या मशवरा देने में आपको सावधान रहना पड़ेगा। हो सकता है कि आप अपनी सोच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं किसी के लिए, पर सामने वाले की एक्सेप्टेंस ना होना और ऐसे में वापस पलट करके जवाब देना आपके मान सम्मान को या फिर हम ये कहें कि आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को धक्का दे सकता है। महिलाओं के लिए भी यहाँ पर यही कहेंगे कि आज के दिन घर परिवार में चीज़ों को लेकर के थोड़ा ज़्यादा सहज रहना है, कंफ्यूजन ज़्यादा भारी रहेगा, तो जिसे हम कहते हैं गलती के कारण ही खाने में नमक ज़्यादा पड़ जाना, ये सब चीज़ें देखने को मिल सकती है। ज़रूरी नहीं कि महिला वर्ग जो हम बात कर रहे हैं वो सभी महिलाएं हैं, जो गृहिणियां हैं उनके लिए बात हो रही है, जो वर्किंग वुमेन है उनके लिए तो जब व्यापार की बात होती है और नौकरी पेशा लोगों की बात होती है तो उसमें ही आपकी भी बात होती है, तो इस तरफ ज़रूर देखिएगा। ऐसे में खर्चों से खास तौर पे बचने के लिए आज छोटा सा एक उपाय कीजिएगा। सोमवार का दिन है, गन्ने के रस से आज शिवलिंग पर अभिषेक कीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। 70% सिचुएशन आपके लिए यहां पर पॉजिटिव है, जिसके कारण हम कहें लक का साथ मिलना, अच्छा रेस्ट प्राप्त कर लेना, वापस एनर्जाइज्ड उठना, ये आज के दिन देखा जाएगा। तो यहां पर कोशिशें आज के दिन बड़ी रहने वाली हैं। अच्छी यात्राएं करने का मौका मिलेगा, खासतौर पे कमाई के लिए, तो वहीं पर अपने काम में भी प्रगतिशील आप जरूर नजर आने वाले हैं। बात इतनी सी है कि थोड़ा यहां पर किसी बात को लेकर के गर्मा गर्मी हो सकती है, तो उससे आप सावधान रहिएगा। वहां पर बहुत ही ज्यादा गुस्से में आकर के अपशब्द कहना या फिर सामने वाले पर हावी होना, ये गलती मत कीजिएगा। साप्ताहिक राशिफल में ओवरऑल एक बड़ी गाइडलाइन मैं आपको देता हूं, पर daily rashifal जब देखा जाता है, आज का राशिफल प्रोग्राम जब देखा जाता है, तब इसमें डेली हम माइन्यूटली चीजों को एनालाइज करते हैं, तो ऐसे में इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। सांसारिक सुख सुविधाएं आपको जरूर प्राप्त होंगी, अच्छी, चाहे हम कहें कि यात्रा, अच्छे लोगों का साथ, अच्छी कमाई, ये सब चीजें हैं, पर थोड़ा कहने में और करने में यहां पर ध्यान देने की जरूरत पड़ने वाली है। सेहत के अनुसार आज के दिन परेशानियां नहीं है। ये तक कहूंगा कि आज के दिन शाम को रहते रहते कहीं ना कहीं चोटिल हो जाना, मसल पेन होना या फिर घबराहट महसूस करना, इस तरफ इशारा जरूर मिल सकता है। यहां पर नेवी ब्लू कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा, तो वहीं शुभ अंक रहेगा नंबर 6। अब बात करते हैं कर्क राशि की, तो ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर 33% सपोर्ट की रहेगी। ऐसे में फूंक फूंक के कदम रखना ज्यादा बेहतर रहेगा। साप्ताहिक राशिफल में भी मैंने आपको बताया था कि दिन का जो शुरुआत है या हफ्ते की जो शुरुआत है वहां पर कुछ संघर्ष देखने को मिल सकते हैं। वहीं स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं इस समय में उत्पन्न हो सकती हैं। दूसरों से कंपैरिजन करने में स्वयं का नुकसान हो सकता है कि बड़ा ही अच्छा काम आप स्वयं करते हैं, पर सामने वाले के साथ में कंपैरिजन आपको कहीं ना कहीं पुश ज्यादा करने पर मजबूर करेगा, जो आपके हेल्थ पर और आपके फैमिली लाइफ पर असर डाल सकता है।
यहाँ आंखों की परेशानी वृद्ध लोगों को देखने को मिल सकती है। ज्यादा यहां पर यह नहीं कहूंगा कि चोटिल होना, पर नंबर बढ़ जाना या तो फिर आंखों में से लगातार पानी आना या इरिटेशन महसूस करना, इस तरफ इशारा फिर भी कहूंगा। युवक जो है, यंगस्टर्स जो हैं, युवक युवती दोनों ही, उनको यहां पर कहीं ना कहीं दोस्ती में, दोस्ती यारी में गलतफहमी उत्पन्न होने से परेशानी हो सकती है। आपके ऊपर झूठे इल्जाम लगाए जा सकते हैं या फिर आपको चढ़ाने में, आपके मजे लेने में आपको बहुत ही ज्यादा खराब महसूस हो सकता है। कॉन्फिडेंस को धक्का लग गए, ये कहा जा सकता है। महिला वर्ग भी इस समय में थोड़ा सावधान रह करके काम करें और हर चीज पर बहुत ही ज्यादा गहरी सोच के साथ में चलेंगे तो खुद को मायूस कर सकते हैं आज के दिन। पर रात के बाद में सिचुएशन पॉजिटिव होती नजर आएगी, पर ऐसे में मेजर जो आपका दिन है वहां पर खुद को मायूस कर लेना कोई उपाय नहीं सिद्ध होगा। ऐसे में कोशिश कीजिए कि सुबह सुबह जैसे ही उठते हैं, स्नान सब कुछ करके सबसे पहले घर के मंदिर में ही अगर आपके पास में पारद शिवलिंग है या स्फटिक का शिवलिंग है तो उस पर जल से अभिषेक जरूर कीजिएगा और हो सके तो जल में थोड़ा सा दूध मिला करके भी अगर अभिषेक करें तो ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर रहेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं सिंह राशि की, तो आपके लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए यहां पर 100% पॉजिटिव बनती है, जिसके कारण हम कहें कि आज के दिन अच्छी कमाई का तो आपको सहारा मिलने ही वाला है। यहीं पर आज बहुत ज्यादा बड़े कमिटमेंट्स आपको देने से थोड़ा बचने की राय भी देता हूं, क्योंकि आगे ही इस दिन के अंत में आपको ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, जहां पर ग्रहण योग के साथ में बुध आदित्य योग भी है। तो ऐसे में थोड़ा सोच समझ करके और डिसीजन थोड़े यहां पर सेंसिबल लीजिएगा। बुध आदित्य योग का आपको यहां पर साथ जरूर मिलने वाला है। कहीं ना कहीं पे खर्चों पर लगाम लगेगी तो अच्छी जगहों पर आप इन्वेस्ट करते हुए नजर आ सकते हैं। पर यहां पर सेहत को लेकर के भी थोड़ा ध्यान रखिए और खास तौर पे पैतृक संपत्ति को लेकर के कोई भी चीज कर रहे हैं या तो कोई डिस्कशन है तो ऐसे में थोड़ा ज्यादा आपको यहां पर आज इनपुट देना या तो फिर अपनी जो बात है उसको सामने रखने की आज कोशिश करनी पड़ेगी। यहीं पर सिंह राशि के लिए एक और चीज कहूंगा कि आज के दिन चाहे पड़ोसी है या तो फिर कोई ऐसा इंसान जो बार-बार आपके साथ में आनाकानी करता है, आपके रास्ते में रोड़े अटकाता है, उन पर आज के दिन कंट्रोल पाने की तरफ अगर आप आगे बढ़ते हैं, कोई भी एक्शन लेते हैं तो सामने वाला सहम करके पीछे हट सकता है। जीवन स्तर में भी सुधार देखने को मिलेगा। तो वहीं नौकरी पेशा लोग आज के दिन अपनी उम्मीद से ज्यादा बेहतर काम करते हुए अपने आप को प्रूव करने के लिए आगे बढ़ने वाले हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं कन्या राशि की, तो आपके लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, वहीं विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर बनती है 70% पॉजिटिविटी की। ऐसे में सेटिस्फैक्शन भी प्राप्त होगा तो वहीं कॉन्फिडेंस भी आपका बढ़ेगा और दिन के अंत तक जाते जाते कोई ना कोई अच्छी खबर, अच्छी कमाई और वहीं लोगों का साथ आपको जरूर मिलने वाला है।
चाहे हम वृद्ध लोगों की बात कहें तो हेल्थ के अंदर रिकवरी इस समय में आपको मुमकिन देखने को जरूर मिलेगी। खास तौर पे जोड़ों का जो दर्द है उससे इस समय में थोड़ी राहत आपको जरूर मिल सकती है। जो भी लोग पोएट्री का काम करते हैं, लिटरेचर का काम करते हैं, या फिर ये कहें कि एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं इन अ डाइवर्स फील्ड, तो उनको यहाँ पर ज़रूर आज के दिन फ़ायदा देखने को मिलने वाला है। वहीं जॉब के अंदर प्रमोशन की स्थिति भी आपके लिए बन रही है, या प्रमोशन नहीं तो इंसेंटिव तो आज के दिन ज़रूर आपको मिल ही सकता है। यहाँ पर जो महिलाएं एक्सपेक्ट कर रही हैं, डिलीवरी डेट उनकी आ चुकी है, तो ऐसे में यहाँ पर खुशखबरी ज़रूर मिल सकती है आज के दिन, या फिर ये कहें कि कल तक के अंदर आपको अपने आप को तैयार कर लेना चाहिए है। जो व्यापारी वर्ग है वो भी यहाँ पर नए काम की शुरुआत या तो फिर अपनी प्लानिंग स्टेज से एग्जीक्यूशन स्टेज की तरफ आते हुए नजर आएंगे। इसके कारण आपको नेम और फेम की प्राप्ति तो होगी ही, वहीं मॉनेटरी फायदे भी इस समय में शानदार आपको प्राप्त हो सकते हैं। बस थोड़ी सी बात की ध्यान रखनी है कि पेशेंस के साथ में आगे बढ़ना है, जल्दी इरिटेट हो जाना या फिर जो आप एक्सपेक्ट करते हैं स्पीड, वो स्पीड आपको शुरुआती समय में मिल जाए, उसके बाद में स्लो होनी शुरू करे तो रियलिस्टिकली एडजस्ट होने की बात होगी, ना कि दूसरों को ब्लेम करने की। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं तुला राशि की, तो नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 30% यहां पर सपोर्ट की है। ऐसे में ये चीज का खास ध्यान रखना है कि दबाव में आज के दिन काम करना पड़ सकता है। जो चीजें नहीं करना चाहते हैं उन पर भी दबाव बना करके आपके हाथों काम करवाया जा सकता है। ऐसे में लिखित में लेकर के काम करना ज्यादा बेहतर रहेगा, या फिर अगर खुद सोचते हैं कि मैं ये कर लेता हूं इससे लोग खुश हो जाएंगे, तो ऐसे में स्वयं को फंसाने वाली सिचुएशन बन सकती है। फिर वो आप चाहे व्यापारी हैं या फिर आप नौकरी पेशा इंसान हैं, दोनों ही तरफ ये सेम सिचुएशन देखने को मिलने वाली है। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, सरकारी नौकर है, तो यहां पर फूंक फूंक के कदम रखने वाली बात ज्यादा बेहतर रहेगी कि आपकी सोच, अक्सर कहा जाता है, बॉसेस कहते हैं कि मैंने सोचा, ये जो सेंटेंस है ये मत यूज किया करो, तुम्हें सोचने के लिए नहीं कहा गया है, काम करने के लिए। तो ऐसे में ये सिचुएशन भी डेवलप हो सकती है, तो जैसा ऑर्डर मिले वैसा काम करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। अक्सर कहते हैं ना कि घोड़े से अगाड़ी और बॉस से पिछाड़ी रहना ज़्यादा बेहतर रहता है, तो ऐसे में अपने बॉस से ओवरटेक करके काम को करने की कोशिश आप पर भारी पड़ सकती है। ऐसे समय में ये भी कहूंगा जो व्यापारी वर्ग है आज के दिन थोड़ा अपने टीम मेंबर्स को टीम बिल्डिंग एक्सरसाइजेस पर अगर काम करे तो ज़्यादा बेहतर है। उनकी प्रॉब्लम्स को समझे या फिर उनको किसी ना किसी तरीके से ट्रेन करने की तरफ आगे बढ़े तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आने वाले समय में ही बहुत शॉर्ट टर्म में आपको उनसे प्रॉफिट ज़रूर देखने को मिल सकता है। यहाँ पर खर्चों पर थोड़ी लगाम लगाते हुए आगे ज़रूर बढ़ेंगे। वहीं यात्रा करते समय थोड़ा सावधान रह करके करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, वरना मानसिक उलझन और परेशानी दोनों हाथ में हाथ डाले आज के दिन आगे बढ़ने वाले हैं।
यहाँ पर्पल कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए बेहतर सिद्ध होगा, तो वहीं शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, वहीं मित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन को 70% आपके लिए सपोर्ट का बनाते हैं और यही सिचुएशन जब तक सिंह राशि का चंद्रमा यानी कि बारह सॉरी बीस तारीख को सुबह 11 बजे के आसपास में आएगा, तो वहां तक आपको लगातार ये नेगेटिविटी या स्ट्रगल के साथ में आगे बढ़ने की जरूरत पड़ने वाली है। ऐसे में गलतफहमियां उत्पन्न होना, घर परिवार के साथ में कलेश होना, तो छोटी-छोटी बातों पर चाहे अपने लाइफ पार्टनर के साथ में ही क्यों ना कहें, आप गुस्सा हो सकते हैं। पर इन चीज़ों को अगर पीछे करते हुए आगे बढ़ते हैं, या फिर जो मैंने आपको साप्ताहिक राशिफल में बताया कि किस तरीके से आप 2 दिन उन्हें दे सकते हैं, 2 दिन आप रखें, तो ये वाली जो एक कैलकुलेटेड एडजस्टमेंट है, अगर उसको बैठाने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा जीत में रहेंगे। यहाँ पर आज सोच समझ करके चीज़ों को कहना, तो वहीं गुस्सा अपना कहीं पर भी ना दिखाना ज़्यादा बेहतर रहेगा। लोग आपके गुस्से को ईगो या तो फिर एटीट्यूड समझ करके आपसे दूरी बना सकते हैं। ऐसे में हेल्थ वाइज भी थोड़ी समस्याएं सामने आ सकती हैं, फिर वो चाहे मौसमी बीमारी हो या तो फिर घबराहट हो, जिसको हम कहते हैं मन मचलना कहते हैं, ये सामने आ सकती हैं। ये बेसिकली कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, पर एक समय के लिए आपको अनकंफर्टेबल जरूर कर देती हैं। ऐसे समय में झूठे दोषारोपण भी लगाए जा सकते हैं। इसके बचने के लिए मैं आपको ये जरूर कहूंगा कि आज के दिन सुबह के समय में या तो फिर शाम के समय जब भी आप फ्री होकर के ऑफिस जाते वक्त या ऑफिस से आते वक्त जब फ्री होते हैं, तो अपने घर के आसपास में जो भी शिव मंदिर है वहां पर जल में थोड़ा सा गुड़ मिला करके अभिषेक करते हुए आगे बढ़िएगा। और अगर ऐसा नहीं हो सकता, घर के अंदर ही शिवलिंग अगर चांदी का है तो सबसे उत्तम, नहीं है तो पारद और स्फटिक, इसमें से जो भी शिवलिंग हो उससे आप जरूर आज के दिन अभिषेक कीजिएगा। अगर आपको ना मालूम हो तो हमारे पास में महाकाल शिवलिंग भी अभी उपस्थित है, जो हम आपको काफी ज्यादा समय से बता रहे हैं कि शत्रुओं से जो ग्रसित है, चाहे कोर्ट केसेस से ग्रसित है, तो उनको ये शिवलिंग अपने घर में अपने पूजा रूम में जरूर रखना चाहिए है। तो अगर इस तरफ आपकी सोच बढ़ रही है या फिर आपको लगता है कि कहीं ना कहीं लोग आपको बांध रहे हैं, आपके काम को बांध रहे हैं, तो आपको जरूर इस शिवलिंग को अपने घर में स्थापित करना चाहिए। आज के दिन शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 5। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो आपके लिए सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का सात, अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहाँ पर 80% पॉजिटिविटी की बनती है, जिसके कारण अच्छे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज सामने आना, अच्छी कमाई हो जाना, लोगों के साथ में बातचीत बहुत ही अच्छे से होना। पर इस बात का ध्यान रखें, बातचीत कह रहा हूं, कमिटमेंट्स मिल जरूर जाएंगे, पर उस कमिटमेंट्स के ऊपर फॉलो अप अगले आने वाले 4 दिन तक आपको देखने को नहीं मिलने वाला, जब तक कन्या राशि में चंद्रमा नहीं आता, यानी कि 22 तारीख तक आपको लगातार ग्रसित रहना पड़ेगा कि आगे पीछे घूम रहे हैं लोगों के, फिर भी ये कहा जाएगा कि 20 तारीख के बाद में आप अगर कोई बात कर रहे हैं तो एक पॉजिटिव डायरेक्शन में बातें जाती हुई नजर आ सकती हैं। आज के दिन दाम्पत्य जीवन में भी सेटिस्फैक्शन है तो वहीं घर परिवार का साथ समर्थन भी मिलेगा। खास तौर पे महिलाएं जो हैं यहाँ पर आज के दिन कोई प्लान करती हैं बाहर घूमने का, या फिर अपने सासू माँ के साथ में, अपने ससुर जी के साथ में, इन-लॉज के साथ में कहीं बाहर की प्लानिंग करती हैं, चाहे मंदिर ही क्यों ना हो, तो उससे फायदा आपको ज़रूर मिलेगा। अच्छी बॉन्डिंग घर के अंदर देखने को मिलेगी। चाहे नेम ऑफ फेम की प्राप्ति की बात कहें तो वो भी आज के दिन संभव है। यहाँ पर बस बात इतनी है कि आपके एफर्ट्स का आपको कहीं ज़्यादा मल्टीप्लाइड इफेक्ट देखने को मिलेगा, तो इसके लिए कोशिशें यहाँ पर जितनी ज़्यादा करेंगे उतना ही ज़्यादा बेहतर आपको इस समय में देखने को मिल सकता है। कोशिश कीजिएगा कि आज के दिन येलो कलर का इस्तेमाल करें तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर सिक्स। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो सिक्स हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी डॉट्स है। सिचुएशन 90% पॉजिटिविटी के साथ में आगे बढ़ रही है, जिसके कारण मॉनेटरी फायदा होना, नेम ऑफ फेम की प्राप्ति होना, मान सम्मान मिलना, तो वहीं अपने आप को एस्टैब्लिश करना, अपनी गुडविल टेस्ट करना, यह आज के दिन अगर आप करें तो आपको जरूर अपने कॉन्फिडेंस में वृद्धि देखने को मिलेगी कि सिर्फ नाम भर से काम कैसे होता है। अक्सर लोगों की ये कंफ्यूजन रहता है कि पिताजी ने पूरी जिंदगी मेहनत की, पर कहीं पर भी जाने से, मांगने से फेवर घबराते हैं। वहीं उनके फैमिली वाले जो है उनका नाम भर ले लें तो उनका काम हो जाता है। अक्सर होता है जो इंसान मेहनत करता है वो स्वयं को बड़ा ग्राउंडेड रखता है। तो आज के दिन ये कहूंगा ग्राउंडेड नहीं, एक बार एनालाइज करने की कोशिश कीजिए, एक बार परखने की कोशिश कीजिए, इससे आपका स्वयं का कॉन्फिडेंस तो बढ़ेगा ही। वहीं पर काफ़ी ऐसे काम जो आप सोच रहे थे असंभव है या फिर बड़ी परेशानी आ रही है, वहां पर लोग हंसी खुशी आपकी बात मान करके आपका समर्थन कर सकते हैं। यहां पर यह भी कहेंगे कि वृद्ध लोगों के लिए आज का दिन बड़ा ही अत्यंत शुभ हो सकता है। हेल्थ वाइज तो रिकवरी है ही, वहीं घर परिवार के साथ में हंसी खुशी का माहौल रहने वाला है। हर किसी के साथ में बड़ी ही अच्छी बातें होने वाली है। यंगस्टर्स भी इस समय में जो कोशिश कर रहे हैं, चाहे जॉब के लिए, कॉलेज में एडमिशन के लिए, या ये कहें कि दोस्ती यारी में कोई फेवर करना चाहते हैं, कहीं किसी को गाइड करना चाहते हैं, तो इस तरफ अगर आप कोशिश कर रहे हैं तो आपको फायदा जरूर देखने को मिलने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं कुंभ राशि की, तो आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 80% आपके लिए सपोर्टिव है। ऐसे में टेंशन के मारे काम होना यह संभव है। अक्सर कहा जाता है कि कई लोग प्रेशर में बड़ा अच्छा काम करते हैं। आज के दिन यही है कि प्रेशर बहुत ज़्यादा बना है तो आपका काम भी उतनी ही स्पीड से आगे बढ़ रहा है और इस काम के साथ आपको फ़ायदा ज़रूर देखने को मिलेगा। कॉन्फिडेंस में कुछ परेशानी ज़रूर हो सकती है कि स्वयं को कम आंक लेना या फिर ऐसे लोगों के साथ में बैठना जहां पर हर कोई आपसे ज़्यादा बेहतर है, समझदार है या फिर वेल ऑफ है, तो ऐसे में स्वयं का कॉन्फिडेंस थोड़ा लो हो सकता है, पर ऐसा ना होने दें तो ज़्यादा बेहतर है। पर आज भाग्यवशात जो काम होते हैं वो नहीं हो सकते। जो लक का साथ मिलता है, लक का साथ नहीं बल्कि आज के दिन मेहनत का, परिश्रम का फल ये जरूर मिलेगा। आज के दिन पेमेंट कहीं आपको नहीं अटकता हुआ नजर आने वाला। काम अगर करते हैं तो पार्ट पेमेंट ही क्यों ना हो, पर वो आपका रिलीज जरूर होगा। क्रेडिट पे चलने वाली आज के दिन बात नहीं होने वाली। यहां पर जो महिलाएं हैं उनके लिए भी यही कहूंगा कि घर परिवार को लेकर के किसी बात को आज डिस्कशन करना है तो आज रात तक के लिए उसको डीले कर दें तो ज़्यादा बेहतर है। पहले हस्बैंड के साथ में या तो फिर अपने लाइफ पार्टनर के साथ में सलाह मशवरा कर लेना ज़्यादा बेहतर रहेगा। एक क्लियर गाइडलाइन मिल जाएगी कि किस तरीके से आगे बढ़ना चाहिए, क्या शब्दों का इस्तेमाल करें ताकि आपकी बात को सहमति प्राप्त हो। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं मीन राशि की। फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। सिचुएशन जो आपके लिए यहां पर बनती है that is only and only 33% support की। साप्ताहिक राशिफल में भी आपको बताया था कि शुरुआती समय जो है इस हफ्ते का वो कहीं ना कहीं स्ट्रगल्स के साथ में जाने वाला है, हेल्थ वाइज परेशानियां हैं, तो यहाँ पर हेल्थ पर सबसे ज़्यादा ध्यान दें। तो वहीं छोटे-छोटे एडजस्टमेंट्स आप जो करेंगे उसका तुरंत आपको प्रभाव देखने को मिल सकता है। यहाँ पर कमाई के तौर पे आज थोड़ा सा आपको विलंब देखने को मिले, या तो फिर जो कमिटमेंट्स प्राप्त किए थे, कहीं ना कहीं सामान आना था, आगे डिलीवर करना था, उसमें परेशानी आ सकती है। खासतौर पे बिजनेसमैन जो हैं आज के दिन खर्चों पर ज़्यादा ध्यान रखेंगे। यहाँ पर मशीनरी का खराब होना या फिर किसी की कमीशन पे करना, इन चीज़ों में अटके रहना संभव है। यहाँ पर नौकरी पेशा लोगों को भी यही कहूँगा कि आज के दिन अपने बॉस के साथ में कोई भी बात करने जा रहे हैं तो ध्यान दीजिए कि वो आप पर प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं, आपकी परफॉर्मेंस जांच रहे हैं, वो देख रहे हैं कि नेक्स्ट रोल अगर आपको कोई ऑफर किया जाए तो उसमें आप किस तरीके से आगे बढ़ेंगे या फिर आप उस लायक भी हैं या नहीं। तो ऐसे में हर छोटी समस्या को लेकर के आगे जाना, उसको डिस्कस करना, इससे बचिए। यहाँ पर गाइडेंस मिल जाए उतना ही काफ़ी है। या फिर ये कहूँ कि जो आपके ऊपर प्रेशर बनाया गया है, जो आपको काम का दायित्व दिया गया है, उसको अपनी जान में जितना बेहतर हो सकता है उतना बेहतर बनाने की कोशिश करें। लिमिटेड रिसोर्सेज से बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आप अगर परफॉर्म करें तो आज के दिन आपको आगे आने वाले समय में प्रमोशन के चांसेस ज़रूर मिल सकते हैं। 20 तारीख के बाद में काफ़ी ज़्यादा बेहतर आपको यहाँ रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। महिलाओं के लिए भी यहाँ पर यही कहूँगा, कहीं ना कहीं दोस्ती यारी में या फिर बाहर घूमने की इच्छा में आपके घर के अंदर नाराज़गी देखने को मिल सकती है। ये भी कहूँगा कि आपका फ़ोन नंबर जो है कहीं ना कहीं गलत लोगों के हाथ में लग जाना, उससे भी परेशानी झेलने को मिल सकती है। आपके जो बेटर अंडरस्टैंडिंग है लाइफ पार्टनर के साथ में, उसमें भी यहाँ पर कहीं ना कहीं एक डाउट का बीज आपको देखने को मिल सकता है कि पनप रहा है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 1। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि श्रावण के सोमवार उपयोगी क्यों होते हैं और राशि अनुसार आप इसमें क्या खास कर सकते हैं।
भगवान शिव पंच देवों के प्रधान अनादि परमेश्वर हैं और आगम निगम आदि शास्त्रों के अधिष्ठाता हैं। वेदों ने इस परम तत्व को अजन्मा, अज्ञेय, अव्यक्त, अनंत ब्रह्मांड का कारण, विश्व प्रपंच का सृष्टा, पालक और संहारक कह करके उसका गुणगान किया। शिव का अर्थ मंगलमय और मंगलदाता है। शिव ही सुंदर है, शिव ही सत्य है और शिव ही नित्य है। इसलिए शिव पूजा, अर्चना, आराधना, प्रार्थना हमारे जीवनचर्या का एक विशिष्ट अंग रहा है। शास्त्रों में भी उल्लेख है कि देव, दनुज, योगी, ऋषि, मुनि, सिद्धि एवं गंधर्व ही नहीं अपितु ब्रह्म, विष्णु, रुद्र तक शिव की उपासना करते हैं। भगवान श्री राम तथा श्री कृष्ण के तो ये परम आराध्य ही हैं। ऐसे में भगवान शिव जिनकी उपासना श्रावण माह में करके श्रद्धालु धन्य हो जाते हैं। श्रावण माह भगवान भोलेनाथ का महापर्व है। यदि जीवन में शिवत्व प्राप्त करना है तो श्रावण माह से अधिक कोई भी सिद्ध मुहूर्त नहीं साबित होता। इस माह का आनंद कुछ और ही है। अलमस्त फुहारों से भरा ये मास मन और शरीर के भीतर ही भीतर एक विशेष उत्साह, आवेग, चेतना जगाता है। भविष्य पुराण के अनुसार पृथ्वी पर जितने भी तीर्थ और व्रत हैं वे सब सोमवार के व्रत की सोलहवीं कला को भी नहीं पा सकते। जो सोमवार को भगवान शिव का पूजन करते हैं उनके लिए इस लोक और परलोक में कुछ भी दुर्लभ नहीं है। और इस दिन जो दान करे, व्रत करे, जप करे, होम करे, ये उससे उमा महेश्वर प्रसन्न होते हैं। सोमवार का व्रत करने से समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। यदि वर्ष भर के सोमवार का व्रत नहीं कर सके तो श्रावण माह के सोमवारों का व्रत करने से पूरे वर्ष के सोमवार के व्रत करने का फल आपको प्राप्त हो सकता है। अब सोमवार के व्रत की विधि विधान का उल्लेख स्कंद पुराण में, भविष्य पुराण, व्रतराज ऐसे ग्रंथों में मुख्य रूप से आपको प्राप्त होता है। सोमवार को भगवान शिव पार्वती का पूजन करना चाहिए और सोमवार व्रत कथा का आपको सुननी भी चाहिए। इसी प्रकार से 16 सोमवार के व्रत का भी विधान है। शिव पुराण के अनुसार 16 सोमवार का व्रत सर्व कामनाओं की प्राप्ति के लिए किया जाता है। अब कुमारी कन्याओं के लिए शीघ्र विवाह और श्रेष्ठ पति की प्राप्ति के लिए यह सबसे कारगर उपाय है। जीवन में श्रेष्ठता शिवत्व के माध्यम से ही आपको प्राप्त हो सकती है और इसलिए श्रावण माह के सोमवारों में संपन्न किए जाने वाले हर प्रयोग, साधना सौभाग्यदायक सिद्ध होते हैं। यहां पर आपको कुछ राशि अनुसार उपाय बता रहा हूं, इनको अगर करें तो और भी ज्यादा बेहतर है। भोलेनाथ को प्रसन्न कर सकते हैं ये उपाय। सबसे पहले शुरू करेंगे मेष राशि से।
तो मेष राशि के लिए सावन में प्रतिदिन शिवलिंग पर लाल पुष्प अर्पित करना चाहिए और जल में गुड़ डाल करके भोलेनाथ पर अभिषेक करना चाहिए। साथ ही नागेश्वराय नमः इस मंत्र का जाप करें, यह आपकी मनोकामना पूर्ति का उपाय है। वृषभ राशि के लिए सावन के प्रत्येक सोमवार को शिवजी को जल मिश्रित दूध चढ़ाएं। इसके साथ ही आप दही, चंदन, सफेद पुष्प अर्पित भी करें और पूजा करते समय आप रुद्राष्टक का पाठ करें या तो फिर ओम रुद्राय नमः इस मंत्र का जाप करें। ये आर्थिक स्थिति में आपके सुधार लाता है। फिर मिथुन राशि के लिए सावन में हर दिन गन्ने के रस से शिवजी का अभिषेक करना, बिल्व पत्र चढ़ाना और इसी के साथ में ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना, इससे आपकी धन संपत्ति में वृद्धि होती है। कर्क राशि के लिए सावन में शुद्ध घी से भोलेनाथ का अभिषेक करना और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना, यह आपके कार्य में आपको सफलता प्रदान करता है। सिंह राशि के लिए श्रावण के दिनों में शिवलिंग पर गुड़ मिश्रित जल और गेहूं आपको चढ़ाना सबसे ज्यादा लाभदायक सिद्ध होता है। अब शिव मंदिर में पूजा के समय घी का दीपक जलाएं और यही आपकी मनोकामना पूर्ति का एक सरल रास्ता बन सकता है। कन्या राशि के लिए श्रावण में भोलेनाथ को भांग के पत्ते या फिर पानी में भांग मिलाकर के चढ़ानी चाहिए। गन्ने के रस से शिवजी का अभिषेक करना चाहिए और ये उपाय आपके आसपास की नेगेटिविटी जो है वो दूर करता है, डिप्रेसिव थॉट्स जो है उसको खत्म करता है। तुला राशि के लिए श्रावण माह में इत्र या तो फिर जल में इत्र डाल करके शिवजी का अभिषेक करना सबसे बेहतर माना गया है। अगर संभव हो सके तो लिंगाष्टकम का पाठ करें और ये उपाय करने पर से सभी कार्यों में आपको पूर्णता प्राप्त होती है। वृश्चिक राशि वाले श्रावण में पंचामृत से शिवलिंग पर अभिषेक करें। अगर हो सके तो पूरे श्रावण में नित्य रुद्राष्टक का पाठ करें। ये उपाय आपको रोग निवृत्ति और दीर्घ आयु प्रदान करते हैं। धनु राशि के लिए श्रावण में प्रतिदिन या तो फिर श्रावण के सोमवारों को शिवलिंग पर दूध में केसर मिलाकर के अभिषेक करना चाहिए। बेलपत्र और पीले पुष्प अगर आप चढ़ाएं तो और भी ज्यादा बेहतर है। ऐसा करने से मान सम्मान में वृद्धि प्राप्त होती है। तो वहीं मकर राशि वाले लोग श्रावण में जल में गेहूं मिलाकर के शिवलिंग का पूजन करें और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करें। ये उपाय आपको कैरियर में उन्नति प्रदान करता है। कुंभ राशि के लिए श्रावण में नित्य जल में सफेद तिल मिला करके शिवलिंग पर अभिषेक करना चाहिए और ऐसा करने से विवाह में कोई भी बाधाएं आती है, चाहे आप पुरुष हैं या महिला हैं, आपके विवाह की बाधाएं ऐसा उपाय करने से खत्म होती हैं। बात हो मीन राशि की तो आपको हर रोज जल मिश्रित दूध से शिवलिंग पर अभिषेक करना चाहिए है। पीपल के पत्ते भी अर्पित करें तो ऐसा करने से नौकरी पाने में आपको आसानी प्राप्त होती है। ये उपाय सोमवार से एक दिन पहले आपको बताने का उद्देश्य बस इतना है कि इस सोमवार को आप ऐसे ही व्यर्थ ना कर दें।
कोशिश यही रहेगी कि इस पूरे श्रावण में आपके साथ में उपाय लगातार बांटता रहूं। आपकी कोई समस्या है, कोई कामना है तो उसकी पूर्ति के लिए ये एक जरिया बन सकता है। ये उपाय करने से आपको राहत प्राप्त हो सकती है। कोशिश यही है। अब इस कोशिश में कितना सफल हुआ हूं ये आप ही मुझे बता सकते हैं कमेंट्स करके या तो फिर लाइक करके, शेयर करके। यहाँ पर कोई विनती नहीं है, ये ये सिर्फ और सिर्फ आपको बताने का जरिया है कि मुझे कैसे मालूम चले कि आपको जो मैं यहाँ पे प्रयास कर रहा हूँ, जो ये मेहनत है, ये सही है या सही दिशा में है। जैसे कि आप सब साप्ताहिक राशिफल को देखते हैं, आज का राशिफल देखते हैं, उसी तरीके से इनमें बताए उपायों को करने से आपकी जिंदगी ही आसान हो सकती है। हमेशा की तरह प्रार्थना यही रहेगी कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।